फाइनली बीसीसीआई ने कंफर्म कर दिया है अफगानिस्तान के खिलाफ तीन टी मैचों के सीरीज के लिए भारतीय स्क्वाड है, जिसमें कप्तानी करते हुए नजर आने वाले हैं कप्तान रोहित शर्मा। जी हां दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि सूर्य कुमार यादव और हार्दिक पांड्या इंजरी से जूझ रहे हैं, तो वहीं पर ईशान किशन अफगानिस्तान के खिलाफ ब्रेक ले लिए हैं। तो अब ऐसे में अफगानिस्तान के खिलाफ तीन टी मैचों के लिए बीसीसीआई ने रोहित शर्मा को ही कप्तान बनाया है। तो आखिरकार कप्तान रोहित शर्मा को लेकर भारत के कौन कौन से सत्रह सदस्य को टीम में मौका मिला है, आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरा स्क्वाड बताने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार और हमारे चैनल Cricket Galaxy में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि भारत और अफगानिस्तान बीच तीन टी मैचों का सीरीज कब, कहां और कितना बजे खेला जाएगा। और इसी के साथ साथ मैं आपको बताने वाला हूं अफगानिस्तान के खिलाफ टीम इंडिया का कंफर्म स्क्वाड। देखा जाए तो आज का वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, सो प्लीज यार वीडियो बिना स्किप किए लास्ट तक देखना। तो अब ऐसे में भारत और अफगानिस्तान बीच तीन टी मैचों का सीरीज ग्यारह जनवरी से लेकर सत्रह जनवरी तक खेला जाएगा, जिसमें पहला टी ट्वेंटी महामुकाबला 11 जनवरी 2024 को शाम सात बजे मोहाली के बिंद्रा स्टेडियम में खेला जाएगा। और बात करें दूसरा टी ट्वेंटी महामुकाबले को लेकर, तो दूसरा टी ट्वेंटी महामुकाबला 14 जनवरी शाम सात बजे इंदौर में खेला जाएगा। तो वहीं पर तीसरा यानी कि आखिरी टी ट्वेंटी महामुकाबला सत्रह जनवरी को शाम सात बजे बेंगलुरु के चिन्नास्वामी स्टेडियम में खेलता हुआ देखने को मिलेगा। और आप यदि मोबाइल पर लाइव स्ट्रीम का लुत्फ उठाना चाहते हो तो मोबाइल पर आपको डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देखने को मिल जाएगा। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि भारत और अफगानिस्तान भी टी ट्वेंटी सीरीज कब, कहां और कितना बजे खेला जाएगा। बाकी चलिए बात कर लेते हैं अफगानिस्तान के खिलाफ टीम इंडिया का फाइनल स्क्वाड को लेकर। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे थोड़ी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप सबने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हो तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दो, और साथ ही साथ वीडियो को लाइक नहीं करे हो तो प्लीज यार वीडियो को एक लाइक कर दो। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम गए मैं आपको अफगानिस्तान के खिलाफ टीम इंडिया की फाइनल स्क्वाड बता देता हूँ। तो ऐसे में सबसे पहले नाम है कप्तान रोहित शर्मा का। जी हाँ दोस्तों, अफगानिस्तान के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में कप्तान रोहित शर्मा आपको कप्तानी करते हुए नजर आने वाले हैं। और देखा जाए तो कप्तान रोहित शर्मा ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी भी करते हैं। आप सबने वर्ल्ड कप में रोहित शर्मा की बल्लेबाजी देखा ही होगा। पावर प्ले में आते ही चौके छक्कों की बारिश करना शुरू कर देते हैं। ओवरऑल देखा जाए तो एक साल के बाद टी ट्वेंटी फॉरेन में रोहित शर्मा कम बैक कर रहे हैं। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि टी ट्वेंटी में रोहित शर्मा किस तरह से बल्लेबाजी करेंगे? ऐसे ही नंबर दो पर मौका मिला है विराट कोहली को। जी हाँ दोस्तों, फाइनली एक साल के बाद विराट कोहली को भी टी ट्वेंटी स्क्वाड के लिए चुना गया है। और देखा जाए तो विराट कोहली काफी शानदार लय में बल्लेबाजी भी करते हैं। इतना टाइम देखा जाए तो टी ट्वेंटी में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज विराट कोहली ही हैं। तो अब ऐसे में देखने लायक हुआ कि अफगानिस्तान के खिलाफ Virat Kohli T twenty format में किस तरह से बल्लेबाजी करते हैं। ऐसे ही नंबर तीन पर मौका मिला है यशस्वी जायसवाल को।
जी हाँ दोस्तों, इतना टाइम टी ट्वेंटी फॉर्मेट में यशस्वी जायसवाल ओपन करते हुए देखने को मिले हैं और देखा जाए तो यशस्वी जायसवाल काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करने के लिए जाने जाते हैं, आक्रामक लय में बल्लेबाजी करते हैं। लेकिन दोस्तों आक्रामक लय में बल्लेबाजी करने के चक्कर में यशस्वी जायसवाल बहुत ही जल्द विकेट गंवा देते हैं। लेकिन दोस्तों उम्मीद करते हैं कि अफगानिस्तान के खिलाफ यशस्वी जायसवाल काफी शानदार लय में बल्लेबाजी करते हुए देखने को मिलेंगे। ऐसे ही नंबर चार पर मौका मिला है विस्फोटक बल्लेबाज श्रेयस अय्यर को। जी हाँ दोस्तों, श्रेयस अय्यर भी काफी शानदार लय में बल्लेबाजी करते हैं। आप सबने वर्ल्ड कप में देखा ही होगा 500 से भी ज्यादा रन बनाए थे। और ओवरऑल देखा जाए तो खास करके श्रेयस अय्यर स्पिनर के खिलाफ काफी लंबे लंबे छक्का लगाने के लिए जाने जाते हैं। सूर्य कुमार यादव के चलते श्रेयस अय्यर को टी ट्वेंटी में उतना मौका नहीं मिलता है, लेकिन दोस्तों इतना टाइम सूर्य कुमार यादव इंजर्ड हैं तो सूर्य कुमार यादव की जगह पर आपको श्रेयस अय्यर खेलते हुए देखने को मिलेंगे। ऐसे ही नंबर पांच पर मौका मिला है wicket keeper batsman K L Rahul को। जी हाँ दोस्तों, के एल राहुल भी काफी शानदार लय में विकेट कीपिंग करते हैं और ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी भी करते हैं। खास करके देखा जाए तो कुछ समय पहले के एल राहुल टी ट्वेंटी में ओपन करते थे, लेकिन दोस्तों इतना टाइम मिडल ऑर्डर में खेलते हुए देखने को मिलने वाले हैं। तो अब ऐसे में देखने लायक होगा कि टी ट्वेंटी फॉर्मेट में के एल राहुल मिडल ऑर्डर में किस तरह से बल्लेबाजी कर पाते हैं। ऐसे ही नंबर छह पर मौका मिला है शुभमन गिल को। जी हाँ दोस्तों, शुभमन गिल भी काफी शानदार लय में बल्लेबाजी करते हुए साझेदारी बनाने के लिए जाने जाते हैं। देखा जाए तो Shubman Gill T twenty test ODI सभी फॉर्मेट में काफी लाजवाब लय में बल्लेबाजी करते हैं। लेकिन बात करें टी ट्वेंटी में तो शुरुआती तौर में टी ट्वेंटी में कम स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करते हैं, लेकिन दोस्तों अंत में आकर ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करना शुरू कर देते हैं। और उम्मीद करते हैं कि अफगानिस्तान के खिलाफ शुभमन गिल काफी शानदार लय में बल्लेबाजी भी करेंगे। ऐसे ही नंबर सात पर मौका मिला है wicket keeper batsman Sanju Samson को। जी हाँ दोस्तों, अफगानिस्तान के खिलाफ टी ट्वेंटी के लिए संजू सैमसन को मौका मिला है। देखा जाए तो संजू सैमसन को टीम इंडिया में उतना मौका नहीं मिलता है, लेकिन दोस्तों जब जब मौका मिलता है तो काफी शानदार लय में प्रदर्शन भी करते हैं। अभी हाल ही में साउथ अफ्रीका के खिलाफ तीसरे वनडे महामुकाबले में संजू सैमसन काफी शानदार लय में सेंचुरी जड़े थे और टीम इंडिया को जीत दिलाए थे। तो अब ऐसे में उम्मीद करते हैं कि अफगानिस्तान के खिलाफ भी संजू सैमसन काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करेंगे। ऐसे ही नंबर आठ पर मौका मिला है बैटिंग ऑलराउंडर शिवम दुबे को। जी हाँ दोस्तों, हार्दिक पांड्या अपने इंजरी से लेकर जूझ रहे हैं, तो ऐसे में हार्दिक पांड्या की जगह पर टीम में शिवम दुबे को मौका मिला है। और ओवरऑल देखा जाए तो शिवम दुबे भी फास्ट बॉलिंग के साथ साथ काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी भी करना जानते हैं। खास करके देखा जाए तो शिवम दुबे स्टेट में काफी लंबे लंबे छक्का लगाने के लिए जाने जाते हैं। लेकिन दोस्तों अब ऐसे में देखने लायक होगा कि अफगानिस्तान के खिलाफ शिवम दुबे किस तरह से प्रदर्शन करते हैं। ऐसे ही नंबर नाइन पर मौका मिला है फिनिशर किंग रिंकू सिंह को। जी हाँ दोस्तों, रिंकू सिंह इतना टाइम काफी शानदार लय में बल्लेबाजी करते हुए गेम को फिनिश कर रहे हैं। देखा जाए तो रिंकू सिंह 200 से भी ज्यादा स्ट्राइक रेट से ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए लंबे लंबे छक्का लगाने के लिए जाने जाते हैं। हालांकि रिंकू सिंह के बल्ले से अभी तक टी में सिर्फ एक ही हाफ सेंचुरी देखने को मिला है, लेकिन दोस्तों उम्मीद करते हैं कि अफगानिस्तान के खिलाफ ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए रिंकू सिंह हाफ सेंचुरी से भी ज्यादा रन बनाएंगे। ऐसे ही नंबर 10 पर मौका मिला है बैटिंग ऑलराउंडर अक्षर पटेल को। जी हाँ दोस्तों, अक्षर पटेल भी काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी के साथ साथ स्पिन गेंदबाजी भी करते हैं। खास करके देखा जाए तो कम इकोनॉमी के साथ गेंदबाजी करते हुए विकेट चटकाते हैं और जरूरत के समय बल्लेबाजी भी कर देते हैं। और उम्मीद करते हैं कि अफगानिस्तान के खिलाफ भी अक्षर पटेल शानदार लय में प्रदर्शन करेंगे। नंबर 11 पर मौका मिला है बैटिंग ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा को। जी हाँ दोस्तों, जडेजा भी स्पिन गेंदबाजी के साथ साथ ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हैं। देखा जाए तो इतना टाइम जडेजा के बल्ले से कुछ खास रन देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन दोस्तों गेंदबाजी से काफी शानदार लय में विकेट चटकाते हैं और उम्मीद करते हैं कि अफगानिस्तान के खिलाफ शानदार लय में गेंदबाजी के साथ साथ विस्फोटक अंदाज में बल्लेबाजी भी करेंगे। ऐसे ही नंबर 12 पर मौका मिला है स्पिन गेंदबाज रवि बिश्नोई को। देखा जाए तो रवि बिश्नोई काफी कम इकोनॉमी के साथ गेंदबाजी करते हुए विकेट भी चटकाते हैं और इतना टाइम आप देखेंगे तो टी ट्वेंटी फॉर्मेट में रवि बिश्नोई दुनिया के नंबर वन गेंदबाज भी हैं। तो अब ऐसे में देखने लायक होगा कि रवि बिश्नोई अफगानिस्तान के खिलाफ किस तरह से गेंदबाजी करते हैं। नंबर तेरह पर मौका मिला है चाइना मैन कुलदीप यादव को और देखा जाए तो कुलदीप यादव एक विकेट टेकर बॉलर के रूप में जाने जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, शानदार लय में स्पिन गेंदबाजी करते हुए विकेट चटकाते हैं और उम्मीद करते हैं कि अफगानिस्तान के खिलाफ भी काफी शानदार लय में विकेट चटकाएंगे। ऐसे ही नंबर चौदह पर मौका मिला है यॉर्कर किंग अर्शदीप सिंह को। जी हाँ दोस्तों, अर्शदीप सिंह पावर प्ले में काफी शानदार लय में स्विंग कराते हैं और डेथ ओवर में यॉर्कर डालते हैं। और अर्शदीप सिंह की सबसे अच्छी बात यह है कि जरूरत के समय में विकेट निकाल कर देते हैं। तो अब ऐसे में देखने लायक हुआ कि अफगानिस्तान के खिलाफ अर्शदीप सिंह किस तरह से गेंदबाजी करते हैं। ऐसे ही नंबर पंद्रह पर मौका मिला है जसप्रीत बुमराह को। जी हाँ दोस्तों, जसप्रीत बुमराह भी पावर प्ले में स्विंग कराते हैं और डेथ ओवर में गजब की यॉर्कर डालते हैं और बीच बीच में जसप्रीत बुमराह काफी शानदार लय में बाउंसर डालते हुए विकेट भी निकालते हैं। और उम्मीद करते हैं कि जसप्रीत बुमराह अफगानिस्तान के खिलाफ भी कम से कम चार से पांच विकेट चटकाने वाले हैं। ऐसे ही नंबर सोलह पर मौका मिला है मुकेश कुमार को। जी हाँ दोस्तों, मुकेश कुमार भी काफी शानदार लय में गेंदबाजी करते हैं। टी ट्वेंटी ओडीआई टेस्ट सभी फॉर्म में इतना टाइम गेंदबाजी करते हुए देखने को मिल रहे हैं। खास करके देखा जाए तो मुकेश कुमार डेथ ओवर में काफी शानदार लय में यॉर्कर डालते हैं। तो अब ऐसे में देखने लायक हुआ कि अफगानिस्तान के खिलाफ मुकेश कुमार किस तरह से गेंदबाजी करते हैं। और फाइनली नंबर सत्रह पर मौका मिला है मोहम्मद सिराज को। जी हाँ दोस्तों, मोहम्मद सिराज भी काफी शानदार लय में वेरिएशन डालने के लिए जाने जाते हैं और खास करके पावर प्ले में स्विंग कराते हुए विकेट चटकाते हैं। तो अब ऐसे में देखने लायक हुआ कि अफगानिस्तान के खिलाफ मोहम्मद सिराज किस तरह से प्रदर्शन करते हैं। तो दोस्तों ये रहा अफगानिस्तान के खिलाफ टीम इंडिया की फाइनल स्क्वाड। तो ये स्क्वाड आपको कैसा लगा एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और हाँ दोस्तों, आपको क्या लगता है कि अफगानिस्तान के खिलाफ T twenty series team India जीत पाएगी या फिर नहीं, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। फिर मिलेंगे किसी नई अपडेट के साथ किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।